नमस्कार, आप देख रहे हैं मनी नाइन झटपट। मैं हूं अभिषेक श्रीवास्तव। UPI यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के जरिए डिजिटल भुगतान करने के लिए स्मार्टफोन और इंटरनेट जरूरी है। इस वजह से फीचर फोन का इस्तेमाल करने वाले करोड़ों लोग अपने फोन से UPI ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते हैं, लेकिन अब उनकी यह समस्या हमेशा के लिए खत्म हो गई है। भारतीय रिजर्व बैंक ने मंगलवार को फीचर फोन के लिए एक नया डिजिटल पेमेंट मोड पेश किया है। इसका नाम है UPI 123 pay. UPI 123 pay देश भर में लाखों लोगों को डिजिटली रूप से मजबूत बनाएगा और एनपीसीआई यानी national payment corporation of India के एक अरब से ज़्यादा दैनिक UPI ट्रांजैक्शन के सपने को भी साकार करने में मदद करेगा। RBI governor shaktikanta das ने फीचर फोन के लिए नए upi123pay को लॉन्च करते हुए कहा कि इससे डिजिटल इंडिया कार्यक्रम को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। डिजिटल पेमेंट के लिए एक 24 घंटे सातों दिन वाली हेल्पलाइन डिजी साथी डॉट UPI को भी शुरू किया गया है। यह हेल्पलाइन ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों को डिजिटल तरीके से लेन देन करने में मदद करेगी। upi123pay में फीचर फोन यूजर्स को इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत नहीं होगी। इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए यूजर को अपने फीचर फोन से अपना बैंक अकाउंट लिंक करना होगा। फीचर फोन यूजर्स नए UPI फीचर्स के माध्यम से कई तरह के भुगतान कर सकते हैं। अब फीचर फोन से भी एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो सकेगा और दुकान पर भुगतान भी किया जा सकेगा। पिछले कुछ सालों से भारत में UPI सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाने वाला पेमेंट सिस्टम बन गया है। RBI का यह कदम इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि देश में इस समय कुल 118 करोड़ मोबाइल यूजर्स हैं, जिसमें से करीब 44 करोड़ लोग अभी भी फीचर फोन का ही इस्तेमाल कर रहे हैं। इतनी बड़ी संख्या में लोगों के डिजिटल इकोनॉमी में शामिल होने से निश्चित ही कैशलेस अर्थव्यवस्था बनने में मदद मिलेगी। देश के दूर दराज के इलाकों में अब डिजिटल पेमेंट गतिविधियां बढ़ने से फिनटेक कंपनियों के लिए भी नए अवसर पैदा होंगे।